हेलो दोस्तों, आप भी Android यूज़र हो, आपके पास भी Android फ़ोन होगा और आप Google Chrome भी यूज़ करते होगे। तो दोस्तों आपको क्या पता है कि Google Chrome जब आप चलाते हो तो क्या आपके लिए Google Chrome सेफली है या फिर नहीं है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसे पांच सेटिंग्स के बारे में जिसको आपको Google Chrome में अप्लाई करना है, फिर आपका जो Google Chrome है और आपका फ़ोन जो है हमेशा सिक्योर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कौन सा है वो सेटिंग। वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो Knowledge GuruJi. तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे जब भी कुछ वेब पे सर्च करते होगे तो यहाँ पे आपको सामने वेब हिस्ट्री आ जाता होगा। दोस्तों आप इसको कैसे रिमूव कर सकते हो, ये बहुत सिंपल तरीका है रिमूव करने का। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आपका कोई हिस्ट्री ना चेक कर पाए तो आप इसको रिमूव कर सकते हो। आपको यहाँ पे हिस्ट्री पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पहले नंबर पे क्लियर ब्राउजिंग डेटा ऑप्शन दिख जाता है। यहाँ पे दोस्तों बेसिक पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे ब्राउजिंग हिस्ट्री पे क्लिक करना है और यहाँ से सीधा क्लियर पे क्लिक कर देना। दोस्तों ध्यान रहे कि यहाँ पे एक और ऑप्शन है, आपको लास्ट आवर का डिलीट करना है कि चौबीस घंटे का डिलीट करना है कि सात दिन का डिलीट करना है या फिर चार वीक का डिलीट करना है या फिर ऑल टाइम मतलब पूरे समय का डिलीट करना है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे टाइम सेट कर लेना। दोस्तों मैं यहाँ पे लास्ट आवर का सेट कर लेता हूँ और यहाँ पे क्लियर का क्लिक करके फिर आपको यहाँ पे क्लियर का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लियर पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लियर पे क्लिक करोगे आपका जो सर्च हिस्ट्री है वो डिलीट हो जाएगा। अब बात करते हैं दूसरे नंबर सेटिंग है दोस्तों। तो दूसरा नंबर सेटिंग क्या है, ये आपके होम पेज पे ही मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख रहे हो मेरा प्रोफाइल जो है जीमेल का यहाँ पे शो कर रहा है। तो बहुत लोग होते हैं तो अपना जीमेल वो चेंज करना चाहते हैं, तो दोस्तों बहुत लोग जो हैं वो चेंज नहीं कर पाते हैं। तो ये आपको ये बहुत सिंपल तरीका है चेंज करने का। अपने प्रोफाइल पे यहाँ पे दोस्तों क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे गूगल सर्विस का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पे पहले ही ऑप्शन पे एक बार इसको टैप करना है, इसको बंद कर देना। बंद करने के बाद वापस से आपको यहाँ से चालू कर लेना है। चालू करने के बाद आप जब बैक पे जाओगे तो यहाँ पे देख लोगे आपको चूज़ अनदर अकाउंट पे एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके फ़ोन में जितने भी अकाउंट होंगे यहाँ पे सभी शो करने वाले हैं। आपको जिस भी अकाउंट से लॉगिन करना है उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे यस I am इन पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो जीमेल अकाउंट होगा आप उससे लॉगिन हो जाओगे। अब बात करते हैं दोस्तों तीसरे नंबर सेटिंग की। तो आप जब भी यहाँ पे कुछ सर्च करते हो, किसी भी वेबसाइट में आप क्लिक करते हो, किसी भी वेबसाइट के अंदर जाते हो, तो क्या आपके लिए वो सेफ़ है या फिर अनसेफ है, तो उसको आपको चेक करना है। दोस्तों आपको यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे सेफ्टी चेक का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से चेक नाउ का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो एक बार मैं क्लिक करके आपको चेक करा देता हूँ कि मेरा जो ब्राउजिंग है वो पूरी तरह से सेफ़ है। लेकिन आपका अगर दोस्तों सेफ़ नहीं होगा, आपको कुछ एरर आ रहा होगा, उसको मैं चेक करा देता हूँ। आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करके मैं एक बार दिखा देता हूँ सिर्फ दोस्तों आपको।
मेरा इनहेंस प्रोटेक्शन पे सेट है, मैं नो प्रोटेक्शन पे सेव कर देता हूँ और आपको फिर से एक बार मैं सेफ्टी चेक पे क्लिक करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे अभी मुझे एरर आ जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, अपडेट जो है मेरा अब Chrome जो है वो टिक लगा हुआ है, पासवर्ड जो है सेफ है। लेकिन यहाँ पे लास्ट ऑप्शन दोस्तों देख लीजिए ध्यान से, जो सेफ ब्राउजिंग का है, ब्राउजिंग का जो ऑप्शन है इस पर एरर आ गया है। देख लीजिए यहाँ पे मैं कुछ भी वेबसाइट पर सर्च करूँगा तो मेरे लिए वो सेफ़ नहीं है, मेरे फ़ोन के लिए सेफ़ नहीं है, क्या पता मेरा फ़ोन हैक भी हो सकता है। तो आपको दोस्तों क्या करना है, सिंपल सा इस पर क्लिक करना है और यहाँ इन्हेंस प्रोटेक्शन पे क्लिक करके वापस से बैक चले जाना है। यहाँ पे फिर से चेक नाउ पे क्लिक करना है। अब देख लीजिए यहाँ पे जो सेफ ब्राउजिंग का ऑप्शन है वो यहाँ पे टिक लग गया है, मतलब मेरा ब्राउजिंग जो है वो सेफ हो गया है। आप अपने फ़ोन को भी इसी तरह सेफ ब्राउजिंग कर सकते हो। ठीक, अब दोस्तों बात करते हैं चौथे नंबर सेटिंग की। तो बहुत लोग ऐसे हैं जो अपने फ़ोन में कुछ भी सर्च करते हैं तो परमिशन जो है अलाउ हो जाता है। कुछ भी आप कोई भी वेबसाइट पे गए, आपका जो यहाँ परमिशन माँगता है, लोकेशन का, कैमरा का या फिर माइक्रोफोन का, स्टोरेज का, कुछ भी का ऑप्शन माँगता है, आप वहाँ से क्लिक कर देते हो। क्या दोस्तों आपके लिए वो सही है? अगर आपको लगता है कि मैंने परमिशन दे दिया लेकिन मेरे लिए वो सही नहीं है, मेरे फ़ोन के लिए सही नहीं है, तो आप उसको दोस्तों ब्लॉक भी कर सकते हो। आपको यहाँ पे साइट सेटिंग में जाना है दोस्तों, यहाँ पे नीचे की तरफ आपको साइट सेटिंग दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपका पूरा जो फ़ोन का परमिशन है यहाँ पे आपको दिखने वाले हैं। अगर मान लीजिए आप लोकेशन का किसी भी वेबसाइट को परमिशन दे दिए हो तो इसको रिमूव कर सकते हो आप। यहाँ पे लोकेशन पे क्लिक करना है, ये ऑन रहेगा, आपको यहाँ से ऑफ कर देना है, लोकेशन जो है वो ऑफ हो जाएगा। आप किसी ब्राउज़र को कैमरा का परमिशन दे दिए हो तो आप कैमरा पे क्लिक करोगे, ये ऑन रहता है, आपको इसको ऑफ कर देना तो कैमरा का जो परमिशन रहेगा वो ऑफ हो जाएगा। अगर आप ये चाहते हो कि माइक्रोफोन का परमिशन आपने दे दिया है, इसको ब्लॉक करना है, तो आपको भी यहाँ से इसको ब्लॉक कर देना है। इसको करने से दोस्तों आपका फ़ोन जो है वो हैक होने से बच सकता है। इसके लिए परमिशन जो भी है उसको ब्लॉक कर दीजिएगा दोस्तों। ये था चौथा नंबर का सेटिंग। अब बात करते हैं लास्टवा सेटिंग दोस्तों। पाँचवा नंबर सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। पाँचवा नंबर का सेटिंग दोस्तों क्या है, जब भी आप यहाँ पे कुछ भी मान लीजिए मैं वॉच सर्च करता हूँ या फिर कोई भी फ़ोन सर्च करता हूँ, मान लीजिए मैं किसी भी कंपनी का सैमसंग का फ़ोन सर्च किया, तो आप जब भी यूट्यूब चलाओगे या फिर कोई भी वेबसाइट पे जाते हो तो आपको वहाँ पे एक ऐड शो होता है, जो आप सर्च किए रहते हो वही ऐड शो करने लगता है। तो दोस्तों वो ऐड क्यों शो करता है, क्योंकि आपका जो गूगल है वो आपको ट्रैक करता रहता है कि आप किस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हो। फिर आप जब भी यूट्यूब चलाओगे या फिर कोई भी वेबसाइट पे जाओगे तो आपको उसी के रिलेटेड में ऐड दिखाए जाते हैं। सिंपल सा दोस्तों बात ये है कि गूगल आपको जो है वो ट्रैक करता रहता है। जब भी आप कुछ यहाँ पे सर्च करोगे, आप ये नहीं चाहते हो कि गूगल आपको ट्रैक करे, तो आप उसको ऑफ भी कर सकते हो दोस्तों बड़े ही आसानी से। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स में जाना है, आपको यहाँ पे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहीं पे दोस्तों आपको दिख जाएगा do not track का एक ऑप्शन, ये आपका ऐसे ऑन रहेगा, आपको सिर्फ सिंपली से इसको ऑफ कर देना है दोस्तों। इसको ऑफ कर दोगे आप तो आपका जो गूगल Chrome है आपको वो ट्रैक नहीं करेगा। आप कुछ भी वेबसाइट पर सर्च करोगे तो गूगल Chrome जो है वो आपको ट्रैक नहीं कर पाएगा। गूगल Chrome जब आपको ट्रैक नहीं कर पाएगा तो आपको ऐड भी शो नहीं होंगे उसके रिलेटेड में दोस्तों। तो ये था दोस्तों पांचवा सेटिंग, ये था बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग जो आपको गूगल Chrome में अप्लाई करना है दोस्तों। अगर इसको आप अप्लाई कर लोगे गूगल Chrome में तो आपका जो फ़ोन है वो पूरी तरह से सिक्योर हो जाएगा दोस्तों। आपको बस खाली यही जो सेटिंग्स मैंने बताया है वही अप्लाई करना है। I hope मेरा आपको अब वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, और हाँ चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।